हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ में मैथ का चैप्टर नंबर थ्री और इस चैप्टर में हम लोग इन दिनों कर रहे हैं Exercise 3.6। इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने Exercise 3.6 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, उसके टोटल एट पार्ट थे, हम लोगों ने एक एक क्वेश्चन किया था, ठीक है, तो वो पूरे समाप्त हो गए थे। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैप्टर में एक भी वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, या तो आप जाइए, प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, प्लेलिस्ट तो चेक करना आता ही होगा ना, अगर नहीं आता तो अपने किसी फ्रेंड से या अपने किसी बड़े भाई बहन से आप पूछ लीजिए, ठीक है। आप जाइए प्लेलिस्ट में, आपको सभी वीडियो सीरीज से मिल जाएंगी, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटा है कि आपको उसका वीडियो ना मिले। ओके, तो आज हम लोग Exercise 3.6 के जो बचे हुए क्वेश्चन हैं आज हम उनकी बात करने वाले हैं। और ये क्वेश्चन जो दो तीन चार क्वेश्चन हैं ये पाँच से छः नंबर में आते हैं बोर्ड एग्जाम में और very very most important question है, इसलिए बहुत ध्यान से समझिएगा। लैंग्वेज वाले क्वेश्चन हैं, बच्चों को समझ में आते नहीं हैं, लेकिन तो आपके सामने ऐसी नौबत नहीं आएगी कहने की कि हमें नहीं समझ में आया, क्योंकि आप पढ़ रहे हो मोहित सर से। तो देखिए क्वेश्चन आपको स्लाइड पे शो हो रहा होगा। क्वेश्चन नंबर दो हमारा कह क्या रहा है बच्चा, देखिए हीरो ध्यान से, निम्न समस्याओं को रैखिक समीकरण युग्म के रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है, और फिर उनके हल ज्ञात कीजिए। तो इसमें तीन पार्ट हैं और तीनों ही बड़े लाजवाब लाजवाब पार्ट हैं प्यारे, ठीक है। तो मेरे सुपरस्टार बच्चों, इसका फर्स्ट पार्ट सबसे पहले हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है कि रितु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में 4 किलोमीटर तैर सकती है। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो इस पहले मैं आपको दो मिनट, बस मैं आपका दो मिनट लूंगा। इस क्वेश्चन से में कुछ ऐसे ऐसे वर्ड यूज हुए हैं, मैथमेटिकल वर्ड, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मेरा उद्देश्य ये है कि आपको मैं एनसीईआरटी की ये बुक के जो क्वेश्चन है ये तो करवाऊं ही, लेकिन अगर इसके अलावा आपके सामने क्वेश्चन आते हैं कहीं बाहर से भी, तो ये आपको ना लगे कि ये क्या हो गया, ये कहाँ से आ गया, डर जाओ, ठीक है। हमारा उद्देश्य ये है कि बच्चों को इस तरीके से पढ़ाया जाए, उनका बेस इस तरीके से मजबूत करके रखा जाए कि चाहे जहां से क्वेश्चन आ जाए बोर्ड एग्जाम में उनके सामने, वो डरे ना, ये ना सोचे कि ये तो एनसीईआरटी बुक में है ही नहीं क्वेश्चन, ठीक है। तो पूरी नॉलेज इस क्वेश्चन के अंतर्गत जितनी भी जानकारी बच्चों को होनी चाहिए पूरी जानकारी पहले मैं आपको दूंगा बेसिक, ठीक है। हमारा उद्देश्य ये नहीं है कि बस केवल हम अपना सिलेबस खत्म कर लें, जो बच्चे हमसे जुड़े हैं जानते होंगे भली भांति। देखिए तो इसमें एक शब्द आया होगा, एक अनुकूल और एक प्रतिकूल। तो अनुकूल का मतलब समझो, आप, आप इसको कहानी के थ्रू समझो। जैसे आप स्कूल जब जाते हो कभी-कभी, ज़्यादातर ये आपके सामने समस्या आती होगी अप्रैल मई जून में, अप्रैल मई जून में क्या कि जब आप छुट्टी हुई स्कूल से निकले, साइकिल से आप जा रहे हैं, ये देखो ये रास्ता है, आप साइकिल से इधर जा रहे हैं, तो आपके सामने दो स्थितियां आई होंगी। क्या पहली स्थिति कभी-कभी ऐसी आई होगी कि आप जिस तरफ जा रहे हो पीछे से हवा भी उसी तरफ चल रही है। आई जरूर होगी प्यारे, अगर स्कूल जाते हो साइकिल से तो, अगर एरोप्लेन से जाते हो तब तो पता ही नहीं चलता होगा, लेकिन अगर साइकिल से जाते हो तो आपको पता होगा। क्या पहली स्थिति ये आई होगी कि जिस तरफ आप जा रहे हो उसी तरफ हवा भी चल रही है, और एक कंडीशन ऐसी भी आई होगी सामने कि एक तरफ आप इस तरफ जा रहे हो और हवा सामने से आ रही है। तो भैया जब ये दूसरी वाली कंडीशन आती है तो शरीर की पूरी नस नस भैया टूट जाती है, पूछो मत, मत याद दिलाओ भाई वो दिन। तो ये दो समस्याएं आती हैं सामने। आप समझो, बस इसी कहानी से मैं आपको समझाऊंगा। तो जब आप इस दिशा में जाती हो और हवा भी आप ही के साथ चलती है, तब उसको कहते हैं अनुकूल स्थिति। क्या कहते हैं? अनुकूल। और जब अगर आप इधर जा रहे हो और हवा आपके सामने से आ रही है, तब हम उसको क्या बोलेंगे? प्रतिकूल स्थिति बोलेंगे। ठीक, मतलब हवा और आप दोनों की दिशाएं, दोनों की डायरेक्शन अगर एक ही तरफ रहेगी तो हम उसको बोलेंगे अनुकूल स्थिति। और अगर आपकी चलने की दिशा इधर और हवा की आने की दिशा इधर, दोनों की डायरेक्शन, दोनों की दिशाएं अगर अपोजिट होंगी तब हम उनको बोलेंगे प्रतिकूल स्थिति। क्लियर हो गया? अब अनुकूल स्थिति में अगर चाल की बात की जाए तो देखिए, आप अगर इस तरफ जा रहे हो तो आप पेंडल मार रहे हो साइकिल की, तो वो फोर्स भी आए हो, होगा ना, लगेगा ना इस तरफ जाने के लिए। और एक जो पीछे से हवा आ रही है वो भी आपके ऊपर कुछ बल लगाएगी, तो डबल डबल बल लग रहे हैं, तो बहुत तेज स्पीड से जाओगे, जल्दी पहुंच जाओगे। अगर आप इस तरफ जा रहे हो, हवा इधर से आ रही है, तो आप इस तरफ बल लगा रहे हो और हवा इस तरफ बल लगा रही है, तो क्या होगा, आपको ज्यादा बल लगाना पड़ेगा और क्या होगा, बहुत ही समस्याएं होंगी, शरीर भैया पूछो मत। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पर। बहुत बढ़िया तरीके से आपको अब ये क्वेश्चन समझ में आने वाला है और इस टाइप के कहीं भी कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप नहीं भूलोगे, ये मेरी गारंटी है। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पर। देखो फर्स्ट क्वेश्चन, ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में 4 किलोमीटर तैर सकती है। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। लैंग्वेज वाले क्वेश्चन में मैं बार बार बताता हूं, आज फिर बता रहा हूं कि जो हमें ज्ञात करना हो, मतलब जो क्वेश्चन पढ़ने के बाद में आपको पता चले कि हाँ हमें ये इसमें ज्ञात करना है, आप उसको हमेशा मान लेंगे। अब क्या मानेंगे वो देखो, हमें इसमें क्या ज्ञात करना है? एक तो स्थिर जल में तैरने की चाल, हमें ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल निकालनी है। मान लो आ, कोई एक गड्ढा है, उसमें आ, पानी भरा हुआ है, तो पानी रुका रहेगा ना, इधर बहने की जगह ना इधर, गड्ढे में तो पानी रुका रहेगा ना, तब उसमें ऋतु की चाल क्या होगी और धारा की चाल क्या होगी, ये हमें निकालना है प्यारे, स्थिर जल में तैरने की चाल। चलिए, तो हमें निकालना है स्थिर जल में तैरने की चाल और धारा की चाल, तो इन्हीं दोनों को निकालना है, तो इन्हीं दोनों को मान लो, क्या दिक्कत है। चलिए, अब इस टाइप के कैसे भी क्वेश्चन आ जाएं आपसे गलती नहीं होगी। अभी देखना, बस थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच मिनट मुझे टाइम दो, बहुत ही मज़ा आने वाला है। आप सोचोगे कि सर काश आप मुझे मिल गए होते अगले ही जन्म में, तो मेरी तो लाइफ बन गई होती। मेरे बाबू, मेरे सुपरस्टार, ध्यान से देखिए। अब हमें इसमें क्या निकालना है, उस स्थिर जल में तैरने की चाल और धारा की चाल। तो मानते हैं हम, क्या मानना, माना, माना कौन है लड़की का क्या नाम है, रितु, कितना प्यारा नाम है, सो स्वीट। माना रितु की स्थिर जल में चाल बराबर x किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमने माना। क्यों माना? क्योंकि हमें नहीं पता है। और क्या मानी, धारा की चाल, माना धारा की चाल, धारा की चाल को हमने माना y किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहां से देखिए, अब यहां से होगा क्या, इसमें दो कंडीशन है ना, क्या, एक अनुकूल और एक प्रतिकूल। तो यहां क्या होगा, धारा के अनुकूल ऋतु की चाल, धारा के अनुकूल ऋतु की चाल क्या होगी। अब मान लो इसको ऐसे समझो, ये धारा जा रही है इधर, ये ऐसे ऐसे धारा जाती है ना, अब ऋतु भी जा रही है इधर ही, ये ऋतु नाम की एक लड़की है, ये भी इधर ही जा रही है, इसकी भी डायरेक्शन इधर है, और धारा भी इधर ही जा रही है, तो दोनों की डायरेक्शन सेम है तो अनुकूल होगा। तो इसमें जो चाल होंगी वो दोनों की जुड़ जाएंगी, जो ऋतु की चाल होगी और जो धारा की चाल होगी। तो हमने क्या माना, हमने माना है कि ऋतु की चाल कितनी है, यक्स, और धारा की चाल वाई। तो टोटल अगर कहा जाए तो क्या होगी, एक्स प्लस वाई। तो धारा के अनुकूल ऋतु की चाल कितनी होगी, एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर है? अब देखो धारा के प्रतिकूल अगर बात की जाए, धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल ऋतु की चाल। अब धारा के प्रतिकूल का मतलब समझो, मान लो धारा इधर जा रही है और ऋतु की चाल जो है, ऋतु जो है इधर चल रही हैं, इनकी डायरेक्शन अब बदल गई, ऋतु जी इधर आ रही हैं और धारा इधर जा रही है। तब देखो क्या होगा, तब इनकी चालें घट जाएंगी आपस में। अब कौन किसमें से घटेगा ये बात आपको समझनी है। तो प्यारे ये बताओ कि अगर ये धारा की चाल, ये धारा की चाल इधर से जा रही है, ये धारा यहाँ, और ऋतु को यहाँ से हटा दो भैया, ऋतु को पहुंचा दो यहाँ पे, ये ऋतु है, ठीक है। अब ऋतु आ रही है इधर, ये यक्स किलोमीटर की चाल है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। धारा इधर से जा रही है, मान लो पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, पांच किलोमीटर प्रति घंटा, धारा की चाल कितनी है, पांच किलोमीटर प्रति घंटा, और ऋतु की चाल है मान लो दो किलोमीटर प्रति घंटा, मान लो, हम कह नहीं रहे, मानना है केवल। तो अगर पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से धारा जा रही है तो धारा की चाल ज्यादा हुई ना, क्योंकि एक घंटे में पांच किलोमीटर और ऋतु एक घंटे में दो किलोमीटर, ऋतु की चाल कम है और धारा की चाल ज्यादा है, तो भैया तब तो ऋतु का राम नाम सत्य हो जाएगा, धारा बहा ले जाएगी। तो हमेशा क्या होगा, अगर इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो जो नाव की चाल होगी या किसी व्यक्ति की, किसी लड़की की, किसी लड़के की, उसकी चाल हमेशा ज्यादा होगी और धारा की चाल हमेशा कम होगी। अगर धारा की चाल ज्यादा हो जाएगी तो ऋतु भैया बह गई हैं, और जब ऋतु बह गई हैं तो उनका राम नाम सत्य हो तो भैया हम चलिया के कहीं निकाला बच्चा, आप खुद बताओ। तो इसलिए हमेशा जो कोई व्यक्ति रहेगा या किसी नाव की बात की जाएगी, हमेशा उसकी चाल ज्यादा रहेगी और धारा की चाल हमेशा कम रहेगी, ठीक है। नहीं तो सब चौपट हो जाए बच्चा, तब हम का करब, तब तो क्वेश्चन कैसी कैसी हो जाए। तो धारा के प्रतिकूल, और हमेशा हम जानते हैं कि अगर हमें डिफरेंट निकालना हो तो हम ज़्यादा में से कम को घटाते हैं। तो चाल ज़्यादा किसकी होगी, ऋतु की होगी, और धारा की चाल होगी कम। तो हम किसमें से किसको घटाएंगे, एक्स से वाई को घटाएंगे। ऋतु की चाल से जो धारा की चाल है उसको घटा देंगे प्यारे। अब बच्चा, अब मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ आपको रटने के लिए बचा। एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। अब जितने भी क्वेश्चन आएंगे इस टाइप के, ये चार लाइन सब में करनी है आपको, हर क्वेश्चन में करनी है बालक, हर एक क्वेश्चन में। अब हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलते हैं, प्रश्नानुसार।
प्रश्नानुसार, और उसके अंतर्गत फर्स्ट शर्त हमारी क्या है, रितु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है। धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल दो घंटे में तय दूरी, दो घंटे में तय दूरी कितनी, कितनी दूरी तय करती है, 20 किलोमीटर, 20 किलोमीटर। अब हम यहाँ पर एक बचपन वाला फार्मूला लगाएंगे। अब ये बचपन वाला कौन सा फार्मूला है प्यारे, देखो बच्चा देखो, बचपन वाला फार्मूला होता है हमारा समय बराबर, समय बराबर दूरी बटे चाल। यह है बचपन वाला फार्मूला। तो समय सब कुछ हमें पता है, समय दो घंटे, तो यहाँ पर रखेंगे क्या, दो बराबर दूरी कितनी, बीस किलोमीटर, तो बीस बटे में चाल। अब चाल यहाँ पर क्या होगी, क्योंकि चाल तो हमारे पास दो है, x plus y x minus y. तो बच्चा देखो हम यहाँ पर बात किसकी कर रहे हैं, धारा के अनुकूल। तो धारा के अनुकूल चाल क्या है, हमने ये देखिए धारा के अनुकूल ऋतु की चाल x प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चा, x प्लस वाई आएगा, ठीक। और दो एकम दो, दो धाम बीस, और x प्लस वाई का इधर जब वन में मल्टीप्लाई करोगे तो x plus y equal to यहाँ पर क्या मिलेगा, टेन मिलेगा। और इसको मान लो समीकरण नंबर एक। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब दूसरी शर्त क्या है वो देखो, सेकेंड शर्त, सेकेंड शर्त क्या है, धारा के प्रतिकूल दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है। धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल दो घंटे में तय दूरी बराबर चार किलोमीटर, ठीक है। अब देखो क्या होगा, यही फार्मूला फिर से लगेगा, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो समय कितना, समय तो दो घंटा ही है दोनों में, तो दो घंटे बराबर दूरी, दूरी कितनी है चार किलोमीटर बटे समय। अब समय कितना होगा, धारा की चाल समय बराबर दूरी बटे चाल, सॉरी चाल। तो हम धारा के प्रतिकूल बात कर रहे हैं ना, तो धारा के प्रतिकूल चाल x माइनस वाई होगा। तो यहाँ पे x माइनस वाई, अब दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो x का वन में करोगे x माइनस वाई का वन में करोगे y equal to two, equation number second. अब ये आपके पास दो चर राशि वाले रैखिक समीकरण आ चुके हैं। अब इनको आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन कोई बात नहीं बच्चा, हम हैं साथ साथ, हम आपको कराएंगे। देखिए अब इसको आप लोग चाहे प्रतिस्थापन से, चाहे वज्र गुणन से, चाहे विलोपन विधि, चाहे ग्राफीय विधि, चार चार हथियार रखे हो भैया, चाहे जौने से लगाए स्वाहा कह दियो, लेकिन हम यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे बाय एलिमिनेशन मेथड, विलोपन विधि से। बहुत ही आसानी से हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। समीकरण नंबर एक व दो को जोड़ने पर, समीकरण नंबर एक व दो को जोड़ने पर, अब हम जोड़ क्यों रहे हैं बच्चा ये भी जान लो। जैसे ही हम जोड़ेंगे तुरंत y ये प्लस में है माइनस में है, दोनों बर्बाद हो जाएंगे, इनका राम नाम सत्य हो जाएगा। तो यहाँ से तुरंत हमें x की वैल्यू मिल जाएगी। देखो बच्चा हीरो, इधर देखो, आपका ध्यान किधर है, x plus y equal to ten. और क्या है second equation, x minus y equal to two. हम इसको ऐड कर रहे हैं तो प्लस वाई माइनस वाई बर्बाद हो गए, काम खत्म इनका। और ये आपका यक्स यक्स क्या हो जाएगा, टू यक्स इक्वल टू ये ट्वेल्व। अब यक्स की वैल्यू चाहिए तो ट्वेल्व अपॉन में आ जाएगा टू, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो यक्स इक्वल टू सिक्स। ठीक, अब y की वैल्यू चाहिए तो उसके लिए क्या करिए, x की वैल्यू उठाइए, समीकरण नंबर एक में पटक दीजिए या समीकरण नंबर दो में पटक दीजिए। तो हम क्या कर रहे हैं, समीकरण एक में रखने पर रखिए। समीकरण नंबर एक क्या है, यक्स, यक्स की जगह छः, तो छः प्लस वाई बराबर में दस, तो y की वैल्यू चाहिए तो छः को इधर भेज दो, तो दस माइनस छः हो जाएगा इधर आके, y इक्वल टू दस में छः जाएगा बचेगा चार। और हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था यक्स और y का मान, और यक्स और y को है क्या, हमने माना था कि रितु की स्थिर जल में चाल है यक्स और धारा की चाल y। और हमें क्वेश्चन में क्या निकालना था, क्या बोला था, स्थिर जल में तैरने की चाल तथा और क्या निकालना था, धारा की चाल। तो बस दोनों को हमने मान लिया था, दोनों आ गई दोनों की वैल्यू। अतः यहाँ पर आप लिख दो सुनहरे अक्षरों में, अतः स्थिर जल में तैरने की चाल या ऋतु की चाल, हमने क्या माना था इसको, यक्स, और यक्स की वैल्यू क्या आई है, सिक्स, सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा। तथा धारा की चाल, इसको हमने क्या माना था, वाई, और वाई की वैल्यू क्या आई है, फोर, तो फोर किलोमीटर प्रति घंटा।
इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब इस क्वेश्चन को मैंने इस तरीके से पढ़ाने की कोशिश की है आप लोगों को कि इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आपके सामने आए, एक भी आपसे ये ना हो कि ये हमसे नहीं हो पाया, ये तो हम किए ही नहीं हैं। पूरा इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सब आप कर ले जाओगे। इसको अगर कुछ दिक्कत है तो एक बार वीडियो को फिर से देख लीजिएगा। ओके, तो मैं साइड हो रहा हूँ प्यारे, इसका आप लोग पहले स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया, चलिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, देखो पूरा पसीना पसीना हो गए, तो बस आपसे इतनी उम्मीद करते हैं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को अपने फ्रेंड्स लोग को शेयर कीजिए, ठीक है। आप हमारा सपोर्ट करिए, आपके लिए हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं। ओके, एक 20 मिनट का वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करने के लिए हमारा तीन से चार घंटे का, चार नहीं तो तीन घंटे का समय लगता है प्यारे। बहुत सारी एक यूट्यूबर ही जानता है कितनी मेहनत लगती है पंद्रह से बीस मिनट की वीडियो को एक यूट्यूब पर अपलोड करने के लिए। ओके, तो किसी दिन पूरा जानकारी आपको देंगे कितनी मेहनत एक वीडियो को शूट करने में क्या-क्या करना पड़ता है, कितना समय लगाना पड़ता है, पूरी जानकारी आपको दूंगा, टाइम आने दो। ओके, तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।